नमस्कार मित्रों, मैं हूं Dr. hariniwas। Channel का नाम है sanskrit sahitya evam sanskriti Mahabharat. अब जो कुछ यहां पे कथा प्रसंग चल रहा है उसका हम इतिहास की दृष्टि से भी मूल्यांकन करें तो कुछ बातें कहनी बनती हैं। आज की वीडियो में इसकी भी चर्चा करेंगे। दुर्योधन कहता है, अधीतम विधिवत दत्तम भूप्रशास्ता ससागरा। मैंने विधिवत विद्या का अध्ययन किया है और धर्मपूर्वक इस पूरी पृथ्वी का शासन किया है और जितने मेरे शत्रु रहे हैं सबके सिर पे हमेशा मेरा पैर रहा है और क्षत्रियों के लिए जो सबसे श्रेष्ठ मानी जाती है उस प्रकार की मृत्यु आज मेरे सम्मुख खड़ी हुई है। तो मुझसे ज्यादा सुखी और श्रेष्ठ और कौन हो सकता है? विचार तो करो। मैं जब तक जिया तब तक बिल्कुल ना कभी वनवास, ना कभी अज्ञातवास, ना कभी किसी की सेवा, ना कहीं ब्राह्मणों की तरह भटकना, कुछ ऐसा नहीं। जब तक जिया बिल्कुल शत्रुओं के मस्तक पे मेरा पैर रहा और आज जब मर रहा हूं तो वीर गति को प्राप्त कर रहा हूं। अरे देवता और सभी प्रकार के मनुष्य जिस प्रकार के भोगों की कामना करते हैं और उनके लिए जो सुलभ नहीं होते हैं, जो उनके लिए असुलभ होते हैं, ऐसे सारे ऐश्वर्य और सारे सुखोपभोग हमेशा मेरे सामने रहे हैं और जब तक उनका उपभोग किया तब तक उनका उपभोग किया है। और आज अगर मैं मर रहा हूं तो आज ही वो सब मुझसे दूर हुए हैं। ऐसा नहीं कि वर्षों से वो मुझसे दूर हैं, मैं इधर उधर भिक्षा मांग रहा हूं या क्या क्या कर रहा हूं, दूसरों की दया पे पल रहा हूं, ऐसा मेरे साथ कभी नहीं हुआ है। और सबसे बड़ी बात यह है कि मेरे सारे मित्र, मेरे सारे सखा, मेरे सारे संबंधी जो मर के स्वर्ग गए हैं, मैं उनको अकेले नहीं जाने देना चाहता हूं। मैं भी उनके साथ साथ जा रहा हूं। तो मैं तो यहां भी पूरी तरीके से सबके साथ में था और जब स्वर्ग में जाऊंगा तो वहां भी सब मेरे साथ होंगे। ऐसे में मैं तो किसी प्रकार से दुखी हूं या परेशान हूं यह है ही नहीं, लेकिन आपको बता रहा हूं, यूयम निहत संकल्पा सोचंतो वर्तेष्यथा, जिनके संकल्प कभी पूर्ण नहीं हुए हैं, ऐसे आप लोग आज के बाद भी दुखी हो गए। ये बात बिल्कुल सत्य है कि आप लोगों को कभी भी सुख और आनंद की प्राप्ति नहीं होगी। दुर्योधन ने जैसे ही ये बात कही है, वैसे ही आकाश में से गंधर्वों ने पुष्पों की वर्षा की है। ध्यान रखिएगा, ये महाभारत है।
यहाँ एक पक्ष का समूल नाश हो गया और उसके बाद जो इतिहास लिखा गया, वो इतिहास महर्षि वेदव्यास ने सिर्फ़ 8800 श्लोकों में जय काव्य के नाम से लिखा था, जिसमें जय पराजय के बारे में लिखा गया था। लेकिन फिर यही कथा वैशंपायन जन्मेजय को सुनाते हैं। और जन्मेजय कौन है? युधिष्ठिर के जो पौत्र हैं, परीक्षित, उनकी भी ये पुत्र है। तो जब उसी वंश के किसी व्यक्ति को आप ये कथा सुना रहे हैं तो ये कथा जो है पूरी तरीके से निष्पक्ष कथा होगी, ये आप नहीं मान सकते। यहाँ पे कुछ ना कुछ पांडवों के पक्ष में होगा, कहा जाएगा, बोला जाएगा, ये बड़ा स्वाभाविक है। आप थोड़ी सी बात समझिए, मैं तो कई बार कहता हूँ कि इतिहास हमेशा राजनीति के साथ चला करता है। अगर भारतवर्ष पे कांग्रेस राज्य कर रही होगी तो उस समय जवाहरलाल नेहरू ही सर्वश्रेष्ठ हैं, इंदिरा गांधी ही सर्वश्रेष्ठ हैं, उन्हीं की नीतियाँ, उन्हीं के कार्य और उन्हीं की सारी चीज़ें श्रेष्ठ हुआ करती हैं। और अगर बीजेपी का शासन आ जाएगा तो दीनदयाल उपाध्याय श्रेष्ठ हो जाएँगे, श्यामा प्रसाद मुखर्जी श्रेष्ठ हो जाएँगे। आपकी पुस्तकों में पढ़ने के लिए पाठ बदल जाएँगे। एक पक्ष आएगा तो वो दूसरे पाठों को प्रस्तुत करेगा, दूसरे पाठ निकाल दिए जाएँगे, दूसरा पक्ष आएगा तो वो पाठ निकाल दिए जाएँगे, वो पाठ आपके अभ्यासक्रम में रख दिए जाएँगे। तो ये जो पाँच पाँच साल के लिए सत्ता में आते हैं ना, अगर उनकी सत्ता में रहते हुए इतिहास उनकी इच्छा के अनुसार पढ़ाया जाता है तो फिर कल्पना कीजिए कि जिनके नाम से संवत्सर चला, युधिष्ठिर नाम का संवत्सर चला करता था, जिन्होंने इस पृथ्वी का एक लंबे समय तक शासन किया हो, आप कल्पना कीजिए कि उनकी या उनके बाद जब उनके पौत्रों ने, ये ज़रूरी नहीं कि जवाहरलाल नेहरू ने जब तक शासन किया, फिर इंदिरा गांधी करेंगे, फिर राजीव गांधी करेंगे और फिर नहीं करेंगे, भले दूसरे लोग शासक होंगे, लेकिन सत्ता पक्ष में तो उसी एक ही परिवार के लोग रहेंगे। तो जब एक परिवार के लोग किसी सत्ता पक्ष में हुआ करते हैं तो फिर तो इतिहास उनके हिसाब से होता है ना। तो यहाँ पे भी ये चीज़ें हुई होंगी, लेकिन फिर भी जो सर्जक होता है, जो लेखक होता है, वो कुछ चीज़ें ऐसी छोड़ता है जिसके आधार पे आप किसी चीज़ का मूल्यांकन स्वयं भी कर सकते हैं। यहाँ दुर्योधन की जैसे ही ये बात पूरी हुई है कि पांडवों ने उनके साथ अधर्म करके ये विजय प्राप्त की है, अगर वो धर्म से युद्ध करते तो ये विजय उनको कभी नहीं मिल सकती थी। अस्य वाक्यस्य निधने कुरुराजस्य धीमता।
उनकी यह बात पूरी होते ही अपतत सुमहद वर्षम पुष्पाणाम पुष्पगंधी नाम सुगंधी से भरपूर बहुत सारे पुष्पों की उनके ऊपर वर्षा हुई है। गंधर्वों ने वाद्यंत्र बजाए हैं, उन्होंने अत्यंत वहां पे उनकी बात का स्वागत किया है। जैसे कि यहाँ पे दुर्योधन जो कह रहे हैं वो सब कुछ सत्य है। जब इस प्रकार का व्यवहार देवताओं के पक्ष से दुर्योधन के संदर्भ में देखा, दुर्योधनस्य पूजाम तु दृष्ट्वा व्रीडाम उपागमन। तो दुर्योधन की इस प्रकार से देवताओं के द्वारा पूजा होती देख करके वासुदेव श्री कृष्ण जो हैं और पांडव जो हैं वो थोड़े शर्माते हैं। व्रीडाम उपागमन, उनको शर्म का एहसास हुआ है। और तब युधिष्ठिर श्री कृष्ण का मुंह देखते हैं, जैसे वो पूछ रहे हों कि अगर ये बात बिल्कुल सत्य है कि जो कुछ ये हुआ है ये अधर्म पूर्वक हुआ है, तो ऐसा अधर्म आपने क्यों किया, क्यों करवाया? उनकी आंखों के प्रश्न का जवाब देते हुए श्री कृष्ण कहते हैं, नैष शक्योति शीघ्रास्त्र ते च सर्वे महारथा। ये जितने महारथी योद्धा मारे गए हैं ये सभी हस्तलाघव में और शस्त्र प्रयोगों में बहुत श्रेष्ठ थे। ऋजु युद्धेन विक्रांता हंतुम युष्मा विराहवे। आप कभी भी धर्मपूर्ण युद्ध करके इन लोगों को न परास्त कर सकते थे, न इन लोगों को मार सकते थे। और इतना ही नहीं, भीष्म और द्रोणाचार्य की बात जाने दो, ये भीमसेन जो है दुर्योधन को भी धर्मपूर्वक अगर युद्ध करता तो नहीं मार सकता था। तो फिर तुम्हारी विजय कहां थी? काहे की विजय, कैसी विजय? ते ही सर्वे महात्माना चत्वारो अतिरथा भुवि। अरे ये चारों महारथी भूरिश्रवा, भीष्म, गुरु द्रोणाचार्य और कर्ण, ये चारों ऐसे अतिरथी योद्धा थे कि जिनका सामना कोई नहीं कर सकता। और आज जब दुर्योधन गदा लेकर के उतरा था ना, तो इसका भी सामना करने की शक्ति इस संसार में किसी की नहीं, कोई देवता भी इसका सामना नहीं कर सकता है। यहां तो सभी जगह पे उपाय के द्वारा ही, लेकिन ये उपाय करना कोई गलत काम नहीं है। अरे देवताओं ने अनेकों बार उपायों का प्रयोग करके अपने शत्रुओं का विनाश किया है, और जो कार्य देवताओं ने किया है वो हमारे लिए मार्गदर्शक बनता है। तो शत्रु का संहार कैसे किया जाए ये महत्वपूर्ण होता है। सारी नीतियां यही कहती हैं, वो इस बात की चर्चा नहीं किया करती हैं कि इसमें धर्म कितना है और इसमें अधर्म कितना है। संभवतः यहीं से ये बात आई होगी कि everything is fair love and war.
कि प्यार में और युद्ध में सब कुछ जायज़ होता है, कुछ इसी प्रकार की बात कि युद्ध में विजय महत्वपूर्ण होती है, वो विजय आपको कैसे मिल रही है, इस चीज़ पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। ये बात यहाँ श्री कृष्ण ने कही है। थोड़ी सी चर्चा इस पे बनती है। देखिए, धर्मवीर भारती जी का एक निबंध है, महाभारत की एक शाम। मैंने काफ़ी बचपन में इस निबंध को पढ़ा था और तब मुझे ये लगा कि ये पक्ष कहीं ना कहीं जो है विचार करने जैसा तो है कि किस प्रकार से सुयोधन दुर्योधन बना, सुशासन दुशासन बना, सुशीला दुशीला हुई, ये ये सारा उल्लेख कहाँ से शुरू हुआ या ये परंपरा कैसे शुरू हुई। मतलब धृतराष्ट्र के पुत्रों के नाम जिनको आप जानते हैं वो सभी नाम इस प्रकार के बना दिए गए, क्योंकि हमारे यहाँ माना जाता है कि सु से अच्छा होता है और दू से खराब होता है। वो बात अलग है कि दुर्योधन शब्द की फिर आप व्याख्या करें तो ये हो जाए कि जिसके साथ युद्ध करना बहुत कठिन है उसको दुर्योधन कहा जाता है। लेकिन दुशासन का अर्थ आप क्या करेंगे? कोई अपने पुत्र का नाम दुशासन तो नहीं रखेगा, तो उसका नाम ही सुशासन था, इनका नाम सुयोधन था। और जैसा कि आपने देखा युधिष्ठिर हमेशा उनको सुयोधन कह के बुलाते हैं। तो ये कुछ चीजें इस प्रकार की हैं जो चर्चा तो इन पे हो सकती है और चर्चा होनी भी चाहिए। इतिहास जो है वो कुछ कहता है और जब इतिहास कुछ कहता है तो कहीं उसको बदला भी जाता है, कहीं उसको दबाया भी जाता है, कहीं उसके बारे में और कुछ भी कहा जाता है। लेकिन जो तह तक पहुँचने वाले लोग होते हैं वो पहुँचते हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा निकलता है। मैं बिल्कुल श्री कृष्ण और पांडवों के पक्ष का व्यक्ति हूँ, इसलिए हमेशा उनकी चर्चा करता हूँ, हमेशा उनकी श्रेष्ठता की चर्चा करता हूँ। श्री कृष्ण ने अपने जीवन में जो भी कार्य किए हैं वो समाज के कल्याण के लिए किए हैं। यह अंतर इतना था कि दुर्योधन ने जो कुछ किया वो अपनी भलाई के लिए, अपने हित के लिए उन्होंने उन्होंने इस लड़ाई को अपनी लड़ाई बनाया और श्री कृष्ण ने इस लड़ाई को समाज की लड़ाई बनाया। बस यही एक बेसिक अंतर है। जीवन में जब भी हम अपने लिए कितना भी धर्मपूर्ण कार्य करेंगे, कितना भी श्रेष्ठ कार्य करेंगे, लेकिन वो अपने स्वार्थ के लिए अगर होगा तो आप ये मान के चलिएगा वहाँ आपकी पराजय निश्चित है। और जब आप दूसरों के लिए करते हैं, यहाँ श्री कृष्ण ने अपने लिए इसमें से कोई कार्य नहीं किया है। उन्होंने ये जो कुछ भी, आप उसको बेईमानी कहें, आप उसको अधर्म कहें, आप उसको जो कुछ भी कहें, वो जो कुछ उन्होंने किया है वो पांडवों के लिए किया है। सिर्फ पांडवों के लिए नहीं किया है, उन्होंने समाज के लिए किया है। उन्होंने एक पूरी जो परंपरा चली आ रही थी, जो जिसमें सिर्फ़ शासक जो है, वो अपने मन की मर्ज़ी के काम किया करता था, उन चीज़ों को खत्म किया है। और इसीलिए उनके किए हुए कार्यों की करने वाले निंदा करेंगे, लेकिन कभी निंदा नहीं की जा सकती है। उनके कार्यों को इसी, क्योंकि वो अपने लिए नहीं, उन्होंने ये सारे कार्य दूसरों के लिए किए हैं। तो जीवन में जब भी आप दूसरों के लिए अधर्म भी करेंगे, दूसरों के हित के लिए, तो वो अधर्म आपका धर्म माना जाएगा। लेकिन अगर आप अपने स्वार्थ के लिए धर्मपूर्ण, जो आपकी नज़रों में नहीं, शास्त्रों के कथनानुसार भी जो धर्म हो सकता है, अगर आप उसका पालन कर रहे होंगे ना, तो भी वो अधर्म बन सकता है, या उसके लिए भी आपको दुर्योधन जैसी सजा मिल सकती है। चलिए आज इतना ही रखते हैं, आगे की चर्चा अगले वीडियो में करेंगे। मैं हूं डॉक्टर hariniwas और चैनल का नाम है sanskrit sahitya evam sanskriti। महाभारत है। यहां से जीवन के हर उस कार्य के लिए आपको प्रेरणा मिल सकती है, आपको उपदेश मिल सकता है, जो कार्य आप अपने जीवन के किसी भी समय करना चाहते हो। आवश्यकता है ध्यान से सुनिए और उसका आनंद लीजिए। अगर अच्छा लगे तो मित्रों के साथ शेयर कीजिए। आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। मैं समझता हूं कि ये कथा आपको अच्छी लग रही होगी, और अगर ये कथा अच्छी लग रही है तो इसका आनंद लीजिए। वैसे तो सौप्तिक पर्व पूरा होगा, उसके साथ ही महाभारत का युद्ध समाप्त हो जाएगा, लेकिन युद्ध के परिणाम और उसकी विभीषिका ये सब बाकी रहेगी, तो आगे आगे कथा चलती रहेगी। आनंद लेते रहिए।